नमस्कार दोस्तों, kadians Cooking में आपका स्वागत है। आज मैं आपको सबसे बेस्ट तरीका अपने तांबे के बर्तनों को साफ़ करने का बताने वाली हूँ। तो ये बहुत ही आसान और इजी ट्रिक है। इस तरीके से जब आप तांबे के बर्तनों को साफ़ करेंगे, चाहे वो कितना ही पुराना हो, वो इस तरीके से चमक जाएगा। तो चलिए देख लेते हैं क्या है वो ज़बरदस्त तरीका। तो दोस्तों, नेचुरल तरीके से ही हम साफ़ करने वाले हैं। यहाँ पे हम कोई pitambari का यूज़ नहीं कर रहे हैं। और एक बर्तन में मैंने ले लिया है आधा चम्मच नमक, एक चम्मच गेहूँ का आटा और इसका हमें एक लिक्विड सा पेस्ट तैयार कर लेना है। तो लगभग दो तीन चम्मच के करीब मैंने इसमें सिरका डाल दिया है, यानी विनेगर जो हम चाउमीन वगैरह में या चाइनीज़ डिशेस में यूज़ करते हैं वो हम इसमें डाल देंगे। तो दोस्तों, सिरका होता है एकदम खट्टा और जिस वजह से ये हमारे तांबे के बर्तनों को एकदम चमका देगा। अगर आपके पास विनेगर घर पे नहीं है तो आप नींबू का रस का भी यूज़ कर सकते हैं। तो अब ये जो पेस्ट है ये तैयार हो चुका है। हाथों की मदद से ही मैं इस पर अप्लाई कर रही हूँ। तो ये आप देख सकते हैं जहाँ मैंने लगाया है ये तुरंत ही साफ़ हो गया है। तो फ्रेंड्स, तांबे के बर्तन हवा और पानी की वजह से ऑक्सीडाइज़ हो जाते हैं और ये इस तरीके से काले पड़ जाते हैं और कई बार ये और गहरे रंग के हो जाते हैं, हरे रंग के भी हो जाते हैं। और इसमें जब हम पानी डाल करके जब वो पानी पीते हैं तो वो पानी का भी टेस्ट फिर चेंज होने लग जाता है। तो इसे समय-समय पे साफ़ कर लेना चाहिए और इस तरीके से ये देखने में भी एकदम सुंदर दिखते हैं, चमक जाते हैं और साथ ही इसके अंदर जो हम पानी रखते हैं वो पीने में भी उसका टेस्ट अजीब सा नहीं लगता है। तो ये आप देख सकते हैं, मैंने एक पतली सी लेयर इस पर लगा दी है और ये आप डिफरेंस देखें, ये इस साइड से कितना अभी डार्क है और ये दूसरी साइड जहाँ हमने ये solution लगाया है वो एकदम साफ दिख रहा है। तो बस आपको हल्के हाथों से ही लगा और ये जो solution है ये हमारे हाथों के लिए भी एकदम सेफ़ है। तो जो मार्केट में मिलने वाले पाउडर होते हैं जैसे pitambari वगैरह, तो उससे जब हम अपने तांबे के बर्तनों को साफ़ करते हैं तो हमारे हाथ थोड़े से रफ़ हो जाते हैं, एकदम से ड्राई हो जाते हैं और ये solution बिल्कुल सेफ़ है हमारे हाथों के लिए। तो ये आप देख सकते हैं बैक साइड में भी मैंने ये solution लगा दिया है और इतने बर्तन के लिए इतना solution काफ़ी है, मैंने इसीलिए कम ही क्वांटिटी में ये तैयार किया है। अगर ज़्यादा बर्तन आपको साफ़ करने हैं तो आप क्वांटिटी को इसी हिसाब से बढ़ा सकते हैं। और अब इसी solution को मैं अंदर भी लगा लूँगी क्योंकि अंदर इसमें हम पानी भर करके रखते हैं। ये देखिए अंदर भी मैंने लगा लिया है तो अंदर से भी ये साफ़ हो चुका है। अब एक स्क्रबर हम ले लेंगे ताकि जो ज़िद्दी स्टेन्स रह जाते हैं, जहाँ पे थोड़ा बहुत डार्क स्पॉट्स रह जाता है, उस पर हम रब करेंगे तो ये साफ़ हो जाएगा।
तो एक पुराना सा स्क्रबर ले लें, ज़्यादा नया वाला लेंगे तो इसके स्क्रैचेस पड़ जाएंगे, तो जो थोड़े सॉफ्ट हो जाते हैं पुराने स्क्रबर होते हैं उससे हम हल्के हाथों से ही रब कर लेंगे। अंदर से भी हम इसी तरीके से साफ़ कर लेंगे। अगर थोड़े बहुत डिज़ाइन हो आपके तांबे के बर्तन पे तो फिर आप ब्रश वगैरह का भी यूज़ कर सकते हैं, ब्रश रगड़ करके साफ़ कर सकते हैं ताकि डिज़ाइंस के अंदर जो कालापन जम जाए वो साफ़ हो जाए। तो ये अभी आप देख सकते हैं ये एकदम साफ़ हो चुका है। तो इसे अब मैं वॉश करके दिखा देती हूँ। तो फ्रेंड्स ये देखिए इसे अभी मैंने वॉश कर लिया है। तो ये अंदर से भी अच्छा साफ़ हो चुका है, अच्छा चमक चुका है। अब हम इस पे जो नॉर्मल बर्तन धोने का साबुन होता है वो रगड़ करके साफ़ करेंगे तो ये एकदम से और अच्छे से चमक जाएगा। फ्रेंड्स अगर वीडियो थोड़ी सी भी यूज़फुल लग रही है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिए। आपके लाइक के ज़रिए मुझे मोटिवेशन मिलता है ताकि मैं अपने जो भी ट्रिक्स मैं अपने किचन में फ़ॉलो करती हूँ वो मैं आप लोगों के लिए लेकर के आती रहूँ, ताकि मेरे साथ साथ आपका भी काम और आसान और बेहतर बनता रहे। तो ये देखिए साबुन से अच्छे से रब करने के बाद में अब मैंने इसे वॉश कर लिया है और ये वॉश करने के बाद में आप इसकी शाइन देख सकते हैं, ये कितना अच्छा साफ़ सुंदर लग रहा है। तो तुरंत ही हमें अभी इसे एक, तो ये देखिए तुरंत ही मैंने इसे अभी पोंछ दिया है। तो एकदम से हमें इसे ड्राई कर देना है ताकि पानी के जो स्पॉट्स रह जाएंगे फिर वो काले पड़ने लग जाएंगे। और ये आप शाइन देख सकते हैं सभी जगह से एकदम से ये साफ़ हो चुका है और ये अंदर से भी एकदम क्लीन हो चुका है। तो ये सिंपल सा तरीका है दोस्तों, आप इसे आजमा करके अपने तांबे के बर्तनों को साफ़ कर सकते हैं। आफ्टर और बिफोर के भी आप ये देखिए क्लिप्स, ये पहले कितना काला और गंदा था अंदर से और ये अभी एकदम से इसमें शाइन आ चुकी है। तो इस वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा अपने फैमिली और फ्रेंड्स में ताकि आपके साथ साथ औरों के भी काम आ सके। तो फ्रेंड्स लाइक किए बगैर बिल्कुल भी ना जाएं, आपके लाइक के ज़रिए मुझे मोटिवेशन मिलता है। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाल रंग में सब्सक्राइब का बटन है इसे दबाएं, उसके बाद में एक घंटी को दबा दें ताकि आगे की मेरी सभी वीडियोस की अपडेट्स आप तक सबसे पहले पहुंचे। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आज की वीडियो आपको कैसी लगी। Thank you for watching, stay connected.